Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Class4 की EVs book chapter 4 the story of Amrita. तो बच्चों आज मैं, मैं आपके लिए एक नया चीज़ लेके आई हूँ। पहले तो आप ये इस स्टोरी को लास्ट तक पढ़िए, अच्छे से इस वीडियो को देखिए और स्टोरी को समझने की कोशिश कीजिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और उसके बाद मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म क्रिएट किया है। तो गूगल फॉर्म में आप जो आप एक तरह का इसे प्रैक्टिस समझ लीजिए, एग्ज़ाम समझ लीजिए, टेस्ट समझ लीजिए, जो भी है आप इसे समझ लीजिए और उसे आप फिल कीजिए। टोटल क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए। सॉल्व करने के बाद आप उसे सबमिट कीजिए। सबमिट करने के बाद आप उसमें व्यू स्कोर आएगा, व्यू स्कोर को चेक कीजिए। तो इससे आपको आपका रिजल्ट पता चलेगा कि आपने कितना मार्क्स पाया। तो ये आज से मैंने स्टार्ट किया है, तो इसलिए आप सबसे पहले इस स्टोरी को आप पढ़िए और समझिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना the story of Amrita. ठीक है, तो ये एक कहानी है अमृता की। This is a true story from long long ago, almost 300 years ago in a village called Khejri lived Amrita. तो देखिए ये यह जो है ना एक सच्ची कहानी है, ये अमृता की मतलब एक सच्ची कहानी है जो कि ये 300 साल पहले की कहानी है। एक खेजरी नाम का विलेज था जिसमें कि अमृता रहती थी। Khejri village is near Jodhpur in Rajasthan. The village got its name because of the many Khejri trees that grew there. तो देखिए ये जो है ना राजस्थान में जोधपुर के नज़दीक ये जो विलेज है ये वहीं पे है। राजस्थान में जोधपुर के पास खेजरी नाम का विलेज है। और जो यहाँ पर बहुत सारे खेजरी के पेड़ हैं, तो खेजरी के पेड़ होने के कारण ही इस विलेज का नाम खेजरी पड़ा। और बच्चों खेजरी का जो पेड़ होता है उसकी जो लकड़ियाँ होती है उसमें कभी भी कीड़े नहीं पड़ते। और देखिए उसके बाद the people of this village took great care of the plants, trees and animals. तो देखिए इस विलेज में जो लोग थे ना, लोग यहाँ के लोग और इस प्लांट के बहुत यानी कि पेड़ पौधों का, एनिमल्स का ये बहुत ज़्यादा केयर करते थे, बहुत ध्यान रखते थे। Goats, deers, hares and peacocks roamed fearlessly there. और यहाँ पर ना जैसे कि बकरियाँ, हिरन और ये सब जो है ना पीकॉक, ये सारे चीज़ जो हैं जितने भी हैं ये सारे बिल्कुल आ, मतलब डरते नहीं थे, बिना डरे हुए आराम से वहाँ पे घूमते रहते थे, इधर उधर घूमते रहते थे, उन्हें कोई भी डर नहीं था वहाँ पे। The people of the village remembered what their elders used to tell them.
They use to say अगर पेड़ हैं तो हम हैं, plants and animals can survive without us but we can not survive without them. तो देखिए इस गांव के जो लोग थे वो हमेशा मतलब अपने बड़ों से सुना करते थे कि वो हमेशा कहते थे कि अगर पेड़ हैं तो हम हैं, और देखिए प्लांट्स और एनिमल्स के बिना हम नहीं रह सकते, लेकिन प्लांट्स एंड एनिमल्स जो हैं वो हम लोगों के बिना रह सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अब देखिए बच्चों ये कितना ये जो है पिक्चर दिया गया है अमृता का विलेज का है ये। और देखिए अब हम बातें करेंगे अमृता's फ्रेंड, अमृता के दोस्त के बारे में। तो Amrita would get up early every morning and greet her friend the trees. तो देखिए अमृता जो है ना हर रोज़ सुबह उठती थी और वो अपने दोस्त से मिलती थी, अपने पेड़ से, पेड़ दोस्त जो है उससे मिलती थी। She would choose a special tree for the day, और वो एक स्पेशल ट्री को चूज़ करती थी। She would put her arms around the tree trunk and whisper to the tree, friend you are strong and beautiful. तो देखिए अमृता जो है ना वो अपने आर्म्स जो है वो आर्म्स से अपने यानी कि गले मिलती थी, पेड़ का जो वो ट्रंक है ना मोटा सा, तो उसे वो पकड़ती थी अपने हाथों से, दोनों हाथों से, और कुछ कुछ बुदबुदाती थी कि फ्रेंड्स तुम बहुत स्ट्रांग हो, तुम बहुत ब्यूटीफुल हो, यू केयर फॉर अस, तुम मेरा ख्याल रखते हो, हम लोगों का ख्याल रखते हो, थैंक यू ट्री, धन्यवाद करती थी उसे, थैंक्स बोलती थी, I love you very much, मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ, give your strength to me also, जो तुम मुझे ताकत देते हो, हौसला देते हो। ठीक है, तो इस तरह से अमृता कहती थी। Like Amrita the other children also had their special trees. तो अमृता की तरह ही दूसरे जो बच्चे थे उन लोगों के पास भी एक स्पेशल ट्री था। They would play for hour in the shade of the trees. तो वो लोग ना खेलते थे उनकी छाँव में, मतलब घंटों, बहुत देर तक, घंटों घंटों वो लोग पेड़ की छाँव में खेलते रहते थे। उसके बाद देखिए अब क्वेश्चन है कि is there a place near your house, school और along the road side where trees have been planted. तो देखिए बच्चों इसमें कहा जा रहा है कि क्या आपके स्कूल के पास, घर के पास या रोड साइड में पेड़ लगाए जाते हैं और ये कहाँ लगाए जाते हैं। तो क्या लिखेंगे कि यस लगाए जाते हैं। और ये देखिएगा आप कि ये कहाँ लगाए जाते हैं, आपके स्कूल में, गार्डन में मिलेंगे पेड़, जहाँ की पेड़ लगाए जाते हैं। रोड साइड में देखेंगे बहुत जगह ऐसा होता है जहाँ लगाए जाते हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद देखिए कि why were they planted there, तो हम लोग पौधे क्यों लगाते हैं, तो क्या लिखेंगे For looking beautiful and also for fresh air, यानी कि बहुत अच्छे दिखते हैं और ये हमें फ्रेश एयर, ताज़ी हवा भी देते हैं, इसलिए लगाते हैं। और उसके बाद देखिए, have you seen anyone taking care of the trees, क्या आपने किसी को देखा है कि जो कि पेड़ पौधों का ख्याल रखते हैं? Who does this, वो कौन है? तो, तो वो कौन है, ठीक है, यानी कि क्वेश्चन है कि आपने किसी को देखा है कि जो कि पेड़ पौधों का ख्याल रखते हैं, तो वो कौन है? तो यस, देखा है। और वो कौन रखते हैं ख्याल? तो गार्डनर रखते हैं, जो मालू, माली होते हैं, तो वो जो होते हैं ना, वो पेड़ पौधे का ख्याल रखते हैं, उसे सींचते हैं, ध्यान रखते हैं। उसके बाद देखिए, have you seen fruits on any of the trees, क्या आपने किसी पेड़ पर फ्रूट्स देखा है? Who eats these fruits, तो ये फ्रूट्स कौन खाते हैं? तो यस, हमने देखा है। I have mango on mango tree, तो हमने मैंगो देखा है मैंगो ट्री पे। Me and my brothers and sisters eat this, तो ये हमारे भाई बहन खाते हैं। और उसके बाद देखिए कि Lalita feels that grass and small plants growing near her school wall have not been planted by anyone. तो देखिए ललिता जो है ना वो फील करती है, देखती है कि ग्रास और स्मॉल प्लांट्स जो है ना वो उसके स्कूल के वॉल पे जो है ना निकल आते हैं, जो कि किसी ने प्लांट नहीं किया है, वो खुद ब खुद निकल आते हैं। Do you know of any place where grass, क्या तुमने कहीं पे ग्रास देखा है किसी जगह पे? स्मॉल प्लांट्स और trees are growing on their own without being planted, और ये जो निकल आते हैं मतलब विदाउट, अ, प्लांटेड यानी बिना लगाए हुए निकल आते हैं, क्या तुमने कहीं देखा है? तो क्या लिखेंगे? माई नेबर्स हाउस वॉल, यानी कि माई मेरे, अ, पड़ोसी के जो, अम, घर का जो मतलब वॉल है वह, वहाँ पे निकल आते हैं। ठीक है, आपने बहुत जगह देखा होगा कि ये जो है, है ना, जो हरे भरे मतलब घास होते हैं छोटे-छोटे, और बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं छोटे जो वो, अ, खुद ब खुद निकल आते हैं और हमने कभी उसे देखा नहीं है। आप, आप कुआँ के पास भी ना आप देखेंगे कि वहाँ पे भी आसपास में निकल आते हैं। उसके बाद देखिए कि why do you feel they are growing on their own, तो इसमें तुम क्या म-, मतलब क्या फील करते हो कि वो कैसे मतलब निकल आते हैं। तो देखिए आप इसमें मतलब कि आप क्यों सोचते हैं ऐसा कि वो कैसे निकल आते हैं, आप ऐसा सोचते होंगे, क्वेश्चन उठता होगा ऐसा आपके मन में। तो देखिए आंसर कि they grow automatic without help of any person and they grow on their own with the help of rain.
तो देखिए ये जो होते हैं ना पौधे, ये विदाउट किसी के हेल्प के, किसी भी कोई भी इसका हेल्प नहीं करता है, कोई नहीं लगाता है और ये ऑटोमेटिक निकल आता है। और ये इसमें हेल्प करता है उसका रेन, जो बारिश होती है तो बारिश का पानी आता है, उस वजह से ये खुद ब खुद निकल आता है। ठीक है, उसके बाद देखिए अब है ट्रीज इन डेंजर, यानी कि पेड़ पौधे जो है ना वो खतरे में हैं। टाइम वेंट बाय, यानी कि बहुत टाइम बीत गए। Amrita was now grown up, अब अमृता जो है ना बड़ी हो रही है। One day she went to greet her trees, एक दिन क्या होता है अमृता अपने फ्रेंड जो है ना उससे मिलती है। She saw that there were some strangers in her village, तो वो क्या देखती है कि कुछ अजनबी जो है ना स्ट्रेंजर्स उसके गांव में आ जाते हैं। They had axes with them, और उसके पास जो है ना एक्सेस यानी कि कुल्हाड़ी होते हैं। They said that the king had sent them to cut trees for wood. तो ये क्या है, वो कहते हैं कि मुझे राजा ने भेजा है पेड़ की लकड़ियाँ काटने के लिए। The wood was needed for building the king's palace, और ये जो लकड़ियाँ हैं ना उससे राजा का जो घर है वो बनाया जाएगा, उसके लिए मुझे ज़रूरत है। ठीक है, उसके बाद देखिए फिर क्या होता है कि अमृता वॉज शॉक्ड, अमृता जो है ना बहुत आश्चर्य में पड़ जाती है, शॉक्ड हो जाती है। She went to the tree that the man were about to cut. तो देखिए फिर क्या होता है कि अमृता जो है ना उस पेड़ के पास चली जाती है जो, जिस पेड़ को वो इंसान काटने वाला होता है। She put her arms around the tree and hugged it tightly, और वो क्या करती है कि उस पेड़ अपने आर्म से उसे चारों तरफ से उसे पकड़ लेती है, टाइटली पकड़ लेती है। देखिए आप पिक्चर में देख पा रहे हैं ये अमृता है और इसने किस तरह से इस पेड़ को पकड़ा हुआ है। The man shouted and treat threatened her, but Amrita did not let go of the tree. तो देखिए वो जो आदमी रहता है ना वो बहुत चिल्लाता है और उसे धमकी देता है अमृता को, लेकिन अमृता ना पेड़ के पास से नहीं हटती है। उसके बाद देखिए the king's man had to follow his order, लेकिन किंग्स जो आदमी रहता है ना उसका आदमी, तो वो उसके ऑर्डर को फॉलो करता है, किंग के ऑर्डर को। They had to cut the tree, और वो पेड़ को काट देता है। On seeing this Amrita's daughters and hundreds of villagers, old and young, hugged the trees to protect them. उसके बाद क्या होता है, अमृता और उसकी जो बेटी होती है और जितने विलेजर्स होते हैं जो रहते हैं, जो बूढ़े रहते हैं, जवान रहते हैं, जितने भी रहते हैं, वो उसे प्रोटेक्ट बचाने के लिए उसे पकड़ लेते हैं, पेड़ को ज़ोर से पकड़ लेते हैं। देखिए आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि इस तरह से जितने भी गांव वाले हैं ना, वो सारे किस तरह से सारे पेड़ को पकड़े हुए हैं। Many people including Amrita and her daughters died to save the tree. तो देखिए इसमें क्या होता है फिर कि बहुत सारे लोग और अमृता और उसकी बेटी वो सारे पेड़ को बचाने में मारे जाते हैं। उसके बाद देखिए फिर क्या होता है कि when the king heard of this he could not believe that people gave up their lives for trees. तो देखिए उसके बाद जब राजा को ये बात पता चलता है तो उसे विश्वास नहीं होता है कि वो लोग पेड़ को बचाना चाहते हैं। He visited the village himself. There he learned about villagers' respect for trees and animals. तो फिर देखिए जब ये बात राजा को पता चलता है तो उसे विश्वास नहीं होता है कि लोग जो है ना वो पेड़ पेड़ के लिए अपनी जान तक दे दिए, जान तक देते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि राजा जो है ना वो खुद विज़िट करते हैं, गांव में आते हैं और उसके बाद वो देखते हैं कि जितने भी विलेजर्स हैं, गांववासी हैं, वो लोग पेड़ पौधों का, एनिमल्स का यानी कि कितना रिस्पेक्ट करते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए अब है क्वेश्चन कि do you remember what the elders and this of elders of this village use to say. तो देखिए इसमें है कि आखिर क्या कहना चाहते हैं जो विलेजर्स और उसके जो बड़े हैं वो क्या कहना चाहते हैं, क्या याद रखते हैं। तो क्या लिखेंगे, अगर पेड़ है तो हम हैं, plants and animals can survive without us but we can not survive without them. तो देखिए वे लोग यही कहते हैं कि अगर पेड़ हैं तो हम हैं और प्लांट्स एंड एनिमल्स वो लोग हम लोगों के बिना रह सकते हैं लेकिन हम लोग उनके बिना नहीं रह सकते। उसके बाद है कि do you think we could survive if there were no trees and no animals, discuss this in your class. तो देखिए कहा जा रहा है कि अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे और एनिमल्स नहीं होंगे तो क्या हम लोग जी पाएंगे। तो इसको जो है अपने क्लास में डिस्कस कीजिए। तो हम लोग नहीं जी पाएंगे, अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे, एनिमल्स नहीं होंगे तो हम लोग ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। उसके बाद है कि द विलेज इज़ प्रोटेक्टेड. तो देखिए अब कैसे प्रोटेक्टेड करते हैं, कैसे बचाते हैं विलेज को। The villagers strong feelings for trees affected the king gently, greatly.
He ordered that from then on no tree would be cut and no animal harmed in that area. तो क्या होता है कि राजा जो है ना, वो जब आते हैं तो विलेजर्स का जो गांववासी होते हैं उनका स्ट्रॉन्ग फीलिंग देख के वो बहुत ही आकर्षित हो जाते हैं, उनका मन बिल्कुल ना चेंज हो जाता है और वो ऑर्डर देते हैं कि कोई भी अब इस गांव में यानी कि पेड़ पौधों को नहीं काटेगा, एनिमल्स को नहीं मारेगा, तो ये सब ऑर्डर देते हैं वो। Even today almost 300 years later the people of this area called Bishnois continue to continue to protect plants and animals. Even though in the middle of the desert, this area is green and animals roam freely without fear. तो उसके बाद क्या होता है, आज भी मतलब 300 साल बाद भी क्या हुआ कि मतलब बिश्नोई जाति होते हैं जो इस एरिया में रहते हैं, वो लोग आज भी किसी भी एनिमल्स को, प्लांट्स को नहीं काटते हैं, नहीं मारते हैं। और जो आज डेजर्ट एरिया जो है ना, वो डेजर्ट एरिया जो बीच में है ना, वो आज भी हरियाली है, वहाँ पे ग्रीन ग्रीन है और एनिमल्स वहाँ पे बिल्कुल आज़ादी से घूमते हैं, बिना डरे हुए घूमते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है कि do you remember that in class 3 you had made a tree your friend, how is your friend now. तो देखिए क्या आपको याद है कि आपने क्लास 3 में आपने एक पेड़ बनाया था अपने फ्रेंड के लिए। How is your friend now. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि आपने क्लास 3 में जो है आपने किसी दोस्त, किसी पेड़ को अपना दोस्त बनाया होगा, तो वो आज कैसा है। तो क्या लिखेंगे, is growing, वो बढ़ रहा है, and flowers started to bloom on them, और जो है ना फूल खिलना भी स्टार्ट हो गया है। उसके बाद देखिए, why don't you make a new friend this year, तुमने इस साल अपना कोई दोस्त, नया दोस्त क्यों नहीं बनाया। Have you seen how your friend, क्या तुमने, तुमने देखा तुम्हारा फ्रेंड कैसा दिखता है। The trees change in some way, जो in different month of a year, तो वो चेंज हो रहा है, महीने में वो चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे, इसका आंसर आप लिखेंगे। और उसके बाद देखिए write about any one tree, तो आपको लिखना है कि किसी एक ट्री के बारे में लिखना है, तो आप किसी के बारे में भी लिख सकते हैं, फ्लावर्स का हो या फ्रूट्स का हो, किसी का भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए डज द ट्री फ्लावर्स, तो क्या फ्लावर्स खिलते हैं पेड़ में, तो क्या हो जाएगा, यस। उसके बाद देखिए do the flowers remain on the tree throughout out the years.
तो देखिए, do the flowers remain on the tree throughout the years? तो क्या पूरे साल पेड़ में फूल खिले हुए होते हैं? तो क्या हो जाएगा? No. In which month do their leaves fall? तो देखिए किस महीने में पेड़ के पत्ते झड़ते हैं? तो कौन सा महीना होता है वो? ऑटम। तो देखिए बच्चों, ये जो ऑटम सीज़न है ना, ये आपका दिसंबर से अप्रैल के बीच आता है और ये मतलब इस महीने में ही पौधे, ये पत्ते झड़ते हैं। उसके बाद देखिए आपका है कि do fruits grow on the tree? तो क्या पेड़ पे फल जो है वो ग्रो होते हैं? तो नो। तो देखिए ये जो है ना, बहुत सा आपने ये तो क्लास थ्री का है ना, जो आपने क्लास थ्री में किसी अपना फ्रेंड बनाया था, कौन सा पौधा लिया था, तो उसके बारे में ही है। तो हमने लिया था जो उसमें फ्लावर्स उगते हैं, तो इसीलिए फ्रूट्स नहीं उगते हैं। अगर आपने फ्रूट्स का लिया है तो उस पर उगेंगे, तो आप यहाँ पे यस लिखेंगे। In which months do they grow? तो किस महीने में वो मतलब ग्रो होते हैं? तो it it is a flower tree. तो ये एक फ्लावर ट्री है जो कि ग्रो होते हैं और ये किस महीने में होते हैं? तो देखिए बच्चों, ये फ्लावर ट्री है इसलिए इसमें फ्रूट्स ग्रो नहीं होते हैं, तो इसमें हम it is a flower tree लिखेंगे। Have you eaten these fruits? तो नो, इसमें फ्रूट्स नहीं होते हैं, ये फ्लावर ट्री है तो इसमें फ्रूट्स नहीं होंगे। और उसके बाद है देखिए, some time back you have read in the newspapers और seen on TV how some film actors had to face legal action for hunting a black buck. तो देखिए बच्चों, कुछ समय पहले आपने न्यूज़पेपर में आपने देखा होगा या टीवी में देखा होगा कि कुछ फिल्म एक्टर ऐसे हैं, मतलब ऐसे कि वो ब्लैक बक यानी कि काले हिरन का शिकार करते थे वो लोग। तो चलिए अब इसमें डिस्कस करते हैं कि वाई डू पीपल हंट। तो यानी कि लोग जो है ना वो क्यों शिकार करते हैं? तो people hunt to sell the skin of animals. तो लोग स्किन के लिए शिकार करते हैं, जो एनिमल्स का स्किन होते हैं उसके लिए वो शिकार करते हैं, उन्हें बेचने के लिए उसका शिकार करते हैं। There are rules against hunting of some animals. तो देखिए इसके खिलाफ ना कुछ रूल्स बनाए गए हैं, एनिमल्स को, एनिमल्स का शिकार करने के, के लिए कुछ रूल्स बनाए गए हैं। People can be punished for hunting, और लोगों को इसके लिए सज़ा देना चाहिए, शिकार करने के लिए अगर वो शिकार करते हैं तो इसके लिए उन्हें सज़ा देना चाहिए। Why do you think there is this punishment, और उन्हें क्यों शिकार, क्या, क्या पनिशमेंट उन्हें देना चाहिए, क्यों देना चाहिए?
तो देखिए क्या उन्हें सज़ा देना सही है? तो चलिए इस पर देखिए आंसर क्या लिखेंगे कि due to the excessive hunting some species of animals like black bucks, tigers etcetera are on the verge of extinction, so the government make the rule that no one can hunt. तो देखिए इसमें क्या है कि बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो कि वो विलुप्त होते जा रहे हैं, और जैसे कि ब्लैक बक्स, टाइगर्स, ये सारे जो है ना, तो इसलिए उन्हें मतलब कि बचाने के लिए उन्हें सरकार ने ये रूल लागू किया है कि उन्हें नहीं मारना है, नहीं शिकार करना है, तो ये रूल लागू किया है। तो चलिए उसके बाद देखते हैं कि talk to your grandparents and find out. अब देखिए अपने ग्रैंड पेरेंट्स से आप बातें कीजिए और इसका पता लगाइए कि which birds did they see around them when they were of your age. तो देखिए कि वो जब अपने एज में थे, उनके एज में उन्होंने कौन-कौन सा, उसके चारों ओर कौन-कौन सा बर्ड्स दिखते थे उन्हें। तो क्या लिखेंगे आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स से पूछिए और लिखिए। तो जैसे कि हो जाएगा crow, sparrow, parrot, eagle, vulture, cuckoo etcetera, तो ये सारे होंगे। उसके बाद देखिए have the number of some of these birds become less. तो देखिए आपको कुछ लिखना है, आपको बर्ड्स का नेम जो कि लेस घटते जा रहे हैं, जिसका संख्या जो है ना घटते जा रहा है। तो जैसे कि, कि यस लिखेंगे कि घटते जा रहे हैं। और देखिए the number of vultures, sparrows and eagles have become less, तो ये सारे का संख्या जो है ना घटते जा रहा है। Are there some birds और animals which they can not see any more. तो देखिए कोई ऐसा एनिमल या बर्ड्स है जिसे आज आप नहीं देख पाते हैं, तो क्या हो जाएगा, the little bustard can not be seen any more. तो हम लोग ये लिटिल बस्टर्ड को नहीं देख पाते हैं। तो देखिए उसके बाद है यहाँ पे कि Shanti's grandfather told her that when he was a small child he saw more birds like sparrows and myna than he see today. तो देखिए शांति के जो ग्रैंड फादर थे वो कहते हैं कि जब वो बच्चे थे तो वो अभी से ज़्यादा स्पैरो और मैना देखा करते थे। Can you make two guesses why their numbers have become less. तो क्या तुम बता सकते हो, गैस कर सकते हो कि इसकी संख्या इतनी घटती जाती है, घटती क्यों जा रही है। ठीक है, तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे कि hunting and cutting down of trees are two main causes which are reducing the numbers of these birds. तो देखिए जो है हंटिंग के कारण और कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज, जो पेड़ कटते जा रहे हैं, तो ये जो है दो कारण है ऐसा जिसके कारण उसकी संख्या घटती जा रही है।
उसके बाद देखिए the khejri tree was the most common tree that grew in Amrita's village. तो खेजरी का जो पेड़ है वो बिल्कुल, अम, यानी कि मोस्ट कॉमन ट्री है जो कि अमृता के विलेज में वो उगते थे। Which kind of trees can you see a lot of in your area? तो कौन सा, अ, ट्री है जो कि आप अपने एरिया में बहुत ज़्यादा देखते हैं? नेम टू सच ट्रीज, यानी कि आपको दो का नाम बताना है। तो कौन सा ट्री देखते हैं तो आप उसका नाम लिखिए जो कि आपके एरिया में बहुत ज़्यादा आपको देखने के लिए मिलता है। तो आप नीम का लिख सकते हैं, पीपल लिख सकते हैं। और उसके बाद देखिए find out more about these trees from your elders. तो देखिए आप अपने एल्डर्स से, बड़ों से पता कीजिए इन पेड़ के बारे में। आई सी ए, उसके बाद देखिए I see a lot of peepal and mango trees in my area. तो ये क्या है कि mango tree and peepal tree ये हमारे एरिया में ज़्यादा है। आपके एरिया में कौन सा ज़्यादा है? जैसे अगर आप राजस्थान में रहते हैं, उस स्टेट राजस्थान स्टेट में रहते हैं, तो आपका वहाँ पे कौन सा पेड़ बहुत ज़्यादा उगता है आपके एरिया में, तो आप उसके बारे में लिखेंगे। और उसके बाद देखिए अब है कि the khejri tree is found mainly in desert area. जो खेजरी ट्री होता है ना, ये मेनली डेजर्ट एरिया में ही पाया जाता है। It can grow without much water, और ये बिना पानी के, इसके लिए उसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती नहीं है और ये ऐसे भी उग जाता है। Its bark is used for making medicines, और इससे जो है ना मेडिसिन्स भी बनाए जाते हैं। People cook and eat its fruits beans, और जो है ना लोग इसका मतलब खाना पकाते हैं, जैसे इसमें फ्रूट्स जो होते हैं, बीन्स, बीन्स होता है, इसे खाते हैं। Its wood is such that it, it will not be affected by insects. तो देखिए इसके जो लकड़ियाँ होती है इसमें कोई कीड़े नहीं लगते। Animals in this area eat the leaves of the khejri, और जो इस एरिया में जो एनिमल्स होते हैं वो इसके पत्ते खाते हैं। And children like you play in its shade, और जो बच्चे होते हैं वो इसकी छाया में खेलते हैं। तो बच्चों ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचते रहे। और एक बात, अगर आपने अभी तक मेरा चैप्टर ये पूरा पढ़ लिया, समझ लीजिए, तो आप जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ जो मैंने गूगल फॉर्म जो बनाया है तो आप उसे सॉल्व कीजिए। उसमें बहुत सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसे सॉल्व कीजिए और सबमिट कीजिए, और व्यू स्कोर भी देखिए कि आपको कितना मार्क्स मिला है। तो चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.